नमस्कार दोस्तों, मैं जिस सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस video में हम आपको batane wale hain कि ज़मीन के diversion के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, क्या process है। तो दोस्तों इस video को आप पूरा देखें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि हमारे चैनल पे जो भी नई अपडेट आए वो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं।
सबसे पहले दोस्तों आपको सर्च करना है Mpbhulekh dot G O V dot in. यह दोस्तों आयुक्त भू अभिलेख एवं बंदोबस्त मध्य प्रदेश शासन की official website है। अब आपको यहाँ पे एक लॉगिन करने के लिए पेज मिलेगा, इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे user ID और डिपार्टमेंट और पासवर्ड फिलअप करने के लिए बोला जा रहा है। तो user ID कैसे क्रिएट करना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर उस video को देखें और user ID अपना क्रिएट करें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे user ID password fill up करें, डिपार्टमेंट वाले ऑप्शन पे जाएँ। डिपार्टमेंट में दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आप पब्लिक यूज़र क्लिक करके पासवर्ड फिलअप करके कैप्चा कोड फिलअप करके सबमिट करें। सबमिट कर लेने के बाद दोस्तों आप इस पोर्टल में लॉगिन हो जाएंगे। तो दोस्तों जब आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे तो आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा। आप यहां से देख सकते हैं कि आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि भू राजस्व का भुगतान, वॉलेट। इस वॉलेट में दोस्तों आपको जितनी अमाउंट की आवश्यकता है उतना ही रिचार्ज करें। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एम आर आर अभिलेख प्रतिलिपि, भू अभिलेख प्रतिलिपि और बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा दोस्तों व्यपवर्तनांक सूचना, तो आपको यहाँ पे क्लिक करके diversion के लिए अप्लाई करना है, तो आप इस पर क्लिक करें। और यहाँ पे दोस्तों आवेदन किस प्रकार से करना है उसकी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। नीचे में थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा कि मैं उपरोक्त वर्णित सभी नियमों एवं शर्तों को स्वीकार करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जमा करे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जब आप जमा करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं दोस्तों तब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ से जितने भी एप्लीकेशन आपने भेजे हैं यहाँ से कंप्लीटेड एप्लीकेशन की जानकारी मिल जाएगी, जो लंबित आवेदन है उसका, और जो रिजेक्ट हुए हैं और जो एक्सेप्ट हुए हैं उस सभी की जानकारी आपको मिल जाएगी। यहाँ से आपको दोस्तों डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले बोला जा रहा है, तो आप जिला अपना सेलेक्ट कर लें जिस ज़िले की ज़मीन है diversion के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। उसके बाद तहसील सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है। उसके बाद दोस्तों गाँव सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है कि किस गाँव का आप diversion करना चाहते हैं। तो इस लिस्ट से जो भी आपकी गांव हो आप स्क्रॉल करके इस तरीके से उसको सेलेक्ट कर लें दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे तीन तरीके से आप भूस्वामी की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यानी दोस्तों आवेदन करने के लिए तीन ऑप्शंस मिल जाएंगे। भूस्वामी, अगर आपको खसरा नंबर मालूम नहीं है तो आप यहाँ से क्लिक करके खसरा के जो भूस्वामी हैं उनकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद खसरा नंबर से जो भूस्वामी हैं उनका खसरा नंबर मालूम है तो आप इस पर क्लिक करके इस लिस्ट से उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि कुछ इस प्रकार से लिस्ट आपके सामने खुलेगी, जो भी भूस्वामी है उसको सेलेक्ट आप कर लें।
तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको ज़मीन का खसरा नंबर सेलेक्ट करने के बाद विवरण का एक ऑप्शन मिलेगा। इस विवरण वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप विवरण वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो कुछ टाइम आपको लोडिंग करने के लिए बोला जाएगा। यानी दोस्तों पोर्टल कुछ टाइम तक लोड लेगा। लोड लेने के बाद आपके जो भूस्वामी है इस खसरे में दर्ज भूस्वामी, उनकी जानकारी आपके सामने शो होगा। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन आपको मिलेगा बॉक्स का। इस बॉक्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जोड़े का एक ऑप्शन मिलेगा। इस जोड़े वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जोड़ने के लिए जब आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों कुछ टाइम तक फिर वेट करने के लिए बोला जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि जो भूस्वामी है उनके पिता का नाम, हिस्सा, पूरी जानकारी आपके सामने इस तरीके से शो होगा। यहाँ पे एड्रेस भी शो हो रहा होगा। और दोस्तों आप जैसा देख सकते हैं इनकी जो ज़मीन है zero point zero one two three one two zero sorry दोस्तों, यानी दो तीन डिसमिल ज़मीन है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से जोड़े वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब खसरा नक्शा यहाँ से एक आइस का ऑप्शन मिलेगा, आँख का, तो आप यहाँ से क्लिक करके दोस्तों क्लिक करके देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको जो उद्देश्य मिलेगा, किस पर्पज़ से आप ज़मीन का diversion करवाना चाहते हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि आवासीय, व्यावसायिक, बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। और यहाँ जो चालान का अमाउंट है इतना आपको पेड करना है। अब दोस्तों आवेदक जो होंगे तीन डिसमिल का देख सकते हैं दोस्तों इक्कीस सौ दो रुपये पचास पैसे आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है। अब आवेदक का विवरण आधार कार्ड या दोस्तों वोटर आईडी, पैन कार्ड, जो भी आईडी आप अटैच करेंगे उसके हिसाब से इसकी जानकारी आपको फिलअप करना है। यहाँ पे आवेदक का नाम, उसके पिता का नाम और उसका residential address, mobile number, email ID आपको फिलअप कर देना है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से पूरी जानकारी आपको यहाँ से इस तरीके से फिलअप कर लेना है। अब आपको यहाँ पे एक अन्य जानकारी ऑप्शन मिलेगा, तो क्या आवेदक भूस्वामी है, यानी जो आवेदन अप्लाई कर रहे हैं जिसके नाम से यहाँ से जिसकी जानकारी आप फिलअप कर रहे हैं वो दोस्तों अगर भूस्वामी है, यानी दोस्तों ये जो आवेदक का विवरण आपने डाला है तो यहाँ पे हाँ क्लिक करें वरना नहीं पे क्लिक करेंगे। नहीं पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको दो तीन ऑप्शंस मांगा जाएगा, वकालतनामा, तो आप हाँ पे ही क्लिक करें और आवेदक भूस्वामी को ही बनाएं। क्या भूस्वामी संस्था है, यानी दोस्तों जो ज़मीन है किसी फर्म के नाम पे रजिस्टर्ड है तो हाँ पे क्लिक करें, वरना नहीं पे क्लिक कर रहने दें दोस्तों। तो दोस्तों अगर हाँ पे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं कि क्या आवेदक भूस्वामी है तो आपके सामने एक ऑप्शन मिलेगा कि क्या खसरे में सह खातेदार है। सह खातेदार का मतलब दोस्तों एक से अधिक व्यक्ति इसमें ऐड है क्या, तो अगर है तो हाँ पे क्लिक करने, वरना आप नहीं पे क्लिक करके यहाँ पे नीचे में ऑप्शंस आपको मिल जाएगा। आपको कुछ डॉक्यूमेंट ऐड करने के लिए बोला जाएगा, जैसे कि यहाँ पे आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ में PAN card, voter ID, Aadhaar card, bank passbook या अन्य कोई valid ID proof fill up करने के लिए बोला जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे आप जब आईडी का जो प्रकार है उसको सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ पे आईडी नंबर भी फिलअप करें और डेट फिलअप कर दें। और यहाँ पे जेपीजी फाइल में, पीडीएफ फाइल में, पीएनजी फाइल में तीन ऑप्शंस में से आप अपलोड कर सकते हैं। कम से कम पाँच एमबी तक होना चाहिए।
उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे पता का प्रकार, आप यहाँ पे भी आईडी कोई सेलेक्ट करके उसका नंबर और सेम इस तरीके से आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। आईडी पता के प्रमाण पत्र में दोस्तों आप Aadhaar card, bank passbook, voter ID इसको ऐड करके उसका नंबर यहाँ पे फिलअप करके उसका डेट यहाँ पे फिलअप करें और यहाँ पे अपलोड कर दें। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन मांगा जाएगा टीएनसीपी द्वारा एनओसी जो जारी होता है उसका विवरण फिलअप करने के लिए बोला जाएगा। तो यह कंपलसरी नहीं है दोस्तों, लेकिन आपके पास अगर टीएनसीपी का प्रमाण पत्र है तो आप यहाँ पे फिलअप कर लें। उसके बाद यहाँ पे उसको भी अपलोड कर दें। अपलोड कर लेने के बाद दोस्तों नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा जमा करेगा। इस जमा करे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप जमा करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन की वर्तनांक खसरा नक्शा शुल्क, यहाँ पे भुगतान करे का ऑप्शन मिलेगा बासठ रुपये पचास पैसे नॉर्मल चार्ज है दोस्तों, ये आपको पेमेंट करना होगा। और यहाँ पे दोस्तों आवेदन संख्या का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे भुगतान करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों इस राशि को पेमेंट करें। इसको पेमेंट करने के लिए आपको कई मोड्स मिल जाएंगे पेमेंट करने के लिए, जैसे कि UPI, net banking, credit card, debit card. तो आप यहाँ से भुगतान करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। और इसका जो सिक्योर वॉलेट है दोस्तों, जो कि वेबसाइट पे बना हुआ है, जिसमें आपको यूज़ करने के लिए कुछ पेमेंट पहले से डालना होता है, तो आप उससे भी पेमेंट कर सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करके भुगतान करे वाले ऑप्शन पे आपको बढ़ना है दोस्तों। तो दोस्तों जब आपका पेमेंट हो जाएगा तो इस तरीके की रसीद मिलेगी, आप यहाँ से प्रिंट करें और यहाँ पे आवेदन संख्या पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, किस खसरे का कितना क्षेत्रफल वर्तनांक के लिए आवेदन कर रहे हैं। यहाँ पे इस वेबसाइट की जीएसटी नंबर, आवेदन संख्या, सभी जानकारी आपको मिल जाएगा। अब आपको यहाँ से इसको प्रिंट कर लें। उसके बाद यहाँ पे बंद वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर दें। अब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा, जहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा कि दोस्तों I accept all term and condition. यहाँ पे क्लिक करके जो आपका बाईस सौ का चालान है उसको आपको यहाँ से भुगतान वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप पेमेंट करें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों जो भी आईडी आपने अपलोड किया है यहाँ पे उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। तब आपको भुगतान करने वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यह रिडायरेक्ट कर देगा चालान वाली वेबसाइट पे। यहाँ से आप जानकारी देखेंगे कि जो आपने फिलअप किया है वो आपका सही है कि नहीं। आपका यहाँ पे अकाउंट ऑफ हेड मिल जाएगा और ये पूरी जानकारी आपको मिल जाएगा, कितना अमाउंट आपको पेड करना है यहाँ पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे click to select bank name, आपको इस पर क्लिक करके बैंक का ऑप्शन सेलेक्ट कर लें जिस भी बैंक से आप पेमेंट करना चाहते हैं।
तो दोस्तों इस लिस्ट में आप देख सकते हैं State Bank of India, Union Bank of India, Central Bank of India, Axis, ICI, Punjab National Bank, Bank of India, बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। जो लिस्ट इससे बाहर भी हैं तो other bank and debit card का ऑप्शंस मिल जाएगा। आप यहाँ से जाकर क्लिक करके पेमेंट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे में एक सबमिट करने का ऑप्शंस मिल जाएगा। जब आप सबमिट करते हैं तो अब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा। यहाँ पे कैप्चा कट फिलअप करने के लिए बोला जाएगा। उसके बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंफर्म करते हैं तो आपको पेमेंट करने के लिए बोला जाएगा। दोस्तों आपको एक नंबर मिल जाएगा, इस नंबर को आप नोट कर लें। अगर आपने चालान करते समय, पेमेंट करते समय सर्वर रह जाता है तो आप इस नंबर से चालान को सर्च कर सकते हैं। उसके बाद ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जो भी आपने बैंक अकाउंट सेलेक्ट किया हो, जिस बैंक से आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं, उस वेबसाइट पे आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों जब आप पेमेंट कर लेते हैं तब आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा। उसके बाद आपको कुछ टाइम वेट करना है और यह रिडायरेक्ट कर देगा आपको उसकी official website पर। तो दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। आप इस चालान को प्रिंट कर लें। प्रिंट कर लेने के बाद यहाँ पे बंद करे का ऑप्शन मिलेगा। इस बंद करे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको नक्शा अपलोड करने के लिए बोला जाएगा और सूचना पर प्रत जनरेट करने के लिए बोला जाएगा। नक्शा आप यहाँ पे अपलोड करेंगे तब आप, आप एक को एक तीन पेज का प्रिंट आउट मिलेगा। इस तीन पेज के प्रिंट आउट पे आपको सिग्नेचर करना है और यहाँ पे क्लिक करके अपलोड कर देना है। तो आप दोस्तों देख सकते हैं कि जो आपका प्रिंट आउट है तीन पेज का है, आपको यहाँ पे सिग्नेचर करने के लिए बोला जाएगा और स्थान और यहाँ पे प्रिंट करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। प्रिंट कर लेते हैं दोस्तों। तो अब आपको इसको पीडीएफ फाइल में क्रिएट करके इसको अपलोड करना होता है। तो दोस्तों जैसे ही आप इसको अपलोड करते हैं तो इस तरीके का लोडिंग पेज आपके सामने शो होगा। उसके बाद आपको एक फाइनल रसीद मिलेगी जिसमें आपका प्रकरण क्रमांक, आवेदन नंबर होगा। उस प्रकरण क्रमांक और आवेदन नंबर से आप ट्रैक कर सकते हैं कि आपका जो diversion है वो कंप्लीट हुआ है कि नहीं और ऑर्डर हुआ है कि नहीं, पूरी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। तब आपको थोड़ा वेट कर लेना है उस जो कॉपी को डाउनलोड करने के लिए। ये ऑटोमेटिक आपको डाउनलोड करके मिल जाएगा। तो दोस्तों आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस होगा कि सफलतापूर्वक सेव कर लिया है। ओके करेंगे तो आपका पीडीएफ फाइल एक डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों यह जो आपकी रसीद है यह आपकी फाइनल diversion की कॉपी है। आपको इस रिसिप्ट को ऐड कर लेना है। आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर और केस नंबर मिल जाएगा और यहाँ पे कुछ जानकारी आपको मिल जाएगा और एक बार कोड मिल जाएगा। इसको भी आप प्रिंट आउट ले और जो आपको शुरू में कॉपी आपने ऐड किया है उन सभी का एक सेट बना के एसडीएम ऑफिस में ले जाकर सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों कंपलसरी नहीं है, लेकिन आप दोस्तों इसको ले जाकर सबमिट कर दें।
तो दोस्तों कुछ इस स्टेप को आप फॉलो करके अपनी ज़मीन का diversion ऑनलाइन करवा सकते हैं। तो दोस्तों यह video आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो धन्यवाद दोस्तों video देखने के लिए।